आज की इस वीडियो में मैं आपको बताओंगे, कैसे आप अपने यूटुब के थम्नेल में जो इमेज लगाते हों, उसमें आप वाइट आउटलाइन दे सकते हैं. अपने बहुत सारी यूटूबर के thumbnail देखे होंगे जिसमें वो अपनी image लगाते हैं या कि कोई और image जो उने highlight करनी होते हैं उसे इस तरह से white outline दे देते हैं इस तरह की image लगाने से जो आपका YouTube का thumbnail होता है वो काफी attractive हो जाता है, engaging हो जाता है आप अपने image को ये white outline दे सकते हैं, ये जो effect है white इसमें आप चाहें तो red, green, yellow, blue किसी भी color का दे सकते हैं ठिक border लग सकते हैं, blur कर सकते हैं, इस सारी effect आपको कैसे देना है, इसकी बहुत easy method में आज आपको इस video में बताने वाली हो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको canva में चले जाना है, जैसे कि सबसे पहले आप देखें, मैं canva में आ दे हूँ तो जब भी आप canva login करते हैं, तो आपके सामने कुछ इस तरह से dashboard आजाता है अब मैं अपने thumbnail कैसे बनाती हो, वो मैं आपको बताती हूँ तो देखें, मैं क्या करती हूँ, यहां जो create design देख रहा है, यहां पर आती हूँ और यहां पर मैं जब YouTube के लिए thumbnail बनाती हूँ, तो मैं आपर लिखती हूँ YouTube thumbnail तो यहां पर automatically canva मुझे एक size suggest कर देता है, मैं simply इसी size को ले लेती हूँ जैसे कि आप देखेंगे कि यह एक canvas आ गया है, यह complete जो YouTube की thumbnail की size होती है, वही आ गया, हमने simply यहां पर YouTube thumbnail search किया, तो 1280 x 720, पिक्सल का यह canvas आ गया, अब क्या करेंगे, अब मैंने यहां पर upload में, अपनी image upload करके रखी हूँ थी, मैं आपको बता देती हूँ, यह देखेंगे यह मैंने अपनी image upload की थी, मैं यहां पर set as a background कर देती हूँ, फिलहाल की लिए आपको बता रही हूँ, तो यह एक मेरी image है, अब मैं क्या करूँगी, कि यहां पर ने कि इस image पर आप click करेंगे, और edit करेंगे, तो मैं सबसे पहले आपको एक best option बताती हूँ, जो मुझे यह वाला जो option है na magic grab, आप इस पर click करें magic grab पे, आप पहले इस video को complete देख लेजे, उसके बाद पर रहसे ट्राइ करिएगा, अब इसको आप कहीं पर भी ले जा सकते हो, देखें कितना अच्छा option है, आपका background as it is है, अब मैं इसको यहां पर भी रख सकते हूँ, और यहां प यहां पर वापस में edit पर गई, यहां पर इसको delete कर दीजे और यहां पर आप इसे black color कर दीजे, so that आपको जाद अच्छे से समझ आएगा, अब मैं बताती हूँ यह, अब इस पर image पर मैंने click किया, edit photo, edit photo के बाद यहां पर आप देखें, फिर से ध्यान से समझे, image पर click किया image पर click करने के बाद edit photo, edit photo के बाद आप नेचे आएगे, तो यह आपको दिख रहे है न option, effects, आपको effects पर जाना है, अब यहां पर आपको तीन option दिखेंगे, तो यहां पर यह जो glow option है पर आपको गलो पर जाना है, आपको outline पर नी जाना है, अपको outline पर आप colour change कर दीजे, तो हम पीछे जाएंगे तो और कम वाइट देखेगा, लिकिने से फुल कर देंगे तो वाइट हाइलाइट हो जाएगा, अब ये किस form में है, ये blur form में है, अब हम क्या करेंगे, जो blur amount है, ये कम कर देंगे, अब देखें ये white हो गया, है ना, अब size आप देखो कितना लेना है, य इतना भी highlight करना है, जैसे कि मुझे इतना highlight करना है, ठीक है, color change करना है, जैसे कि मुझे red color करना है, ये red color हो गया, अगर कुछ ऐसी चीज़ बता रहें, जिसमें आपको red background दिखाना है, कुछ solving वाला दिखाना है, आपको green दिखाना है, blue दिखाना है, जो भी color का background देना चाहे जाद अतर white बहुत attractive होता है, तो लोग white use करते हैं, yellow use करते हैं, यह हो गया, यह image हमने यहाँ पर रख दी, इसको आफ फूल कर दीजे, बाकि फिर आपको text लिखना है, तो आफ फिर text पर आईए, और यहाँ पर text लिख दीजे, जो भी आपको लिखना है, यहाँ पर, इस तरह स आप white image, जो भी आपकी image है, उसमें आप white effect दे सकते हैं, तो I hope so, कि इस video में आपको solution मेल गया होगा, बागी blogging से related, digital growth से related, मेरा यह YouTube channel है, Digital Mekha Moria, यहाँ basically मैं blogging से related, बहुत जादा content create करती हूँ, क्योंकि मैं खुद एक blogger हूँ है, मैं blogging करती हूँ, अभी मैं digital growth से related भी videos आपके लिए लेके आऊँगी, social media, YouTube से related भी आपके लिए वीडियो लेके आऊँगे, क्योंकि जब आप blogging करते हो ना, तो आपको सारी चीज़े करनी होती है, आपको social media भी करना होता है, आपको YouTube भी करना चाहिए, एक blogger के अंदर एक online की सारी skills होनी चाहिए, तो इसमें आप particular blogging करते हैं, तो आप blogging से related content देखिए, आप YouTube करते हैं, आप YouTube से related content देखिए, आप social media करते हैं, आप social media से related content देखिए, लेकिन मैं जाहूंगे कि आपके अंदर सारी skills होनी चाहिए, आपको सारा solution मिलना चाहिए, और मैं अपने digital mega channel पे मैं आपको blogging से related और digitally growth से related बहुत content देने वाले हो, तो अगर आप new हैं और अपने इस channel को subscribe नहीं किया, तो इस channel को subscribe कर लीजे, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत useful videos मिल जाएगी, thank you.